कि ये मोदी जी का लिखाफा खाली है ये बात चुब रही है इनको क्योंकि ये बात सची होगी और ये बात इसलिए चुब रही है क्योंकि जो काम ये करते हैं उससे यही दिख रहा है बार बार प्रदेश की आदि अबादी के लिए ऐसा ऐलान किया जिसके बाद प्रदेश भर की महिलाओं ने कॉंग्रेस का साथ देने की कस्म खाली है वसंद्रा राजे भी हात मलती रह गई प्रियंका ने एक जटके में सारी बाजी पलड़ दी है जसके बारे में आपको बताते हैं लेकिन उसे पहले एक छोटी सी अपील है आपको बता दे कि MP राजस्थान में अपील से पहले आपको एक बड़ी बात बता दे कि MP राजस्थान के चुनाओं में कॉंग्रेस लगातार BJP को माग देने के लिए अब विस्पोटक तरीके से प्रचार प्रसार में लगी हुई है जिसने BJP के पसीने चुड़ाए हुए है क्योंकि एक और BJP में बगावत के सुर सुनाई दे रहे है तो वहीं दूसरी और कॉंग्रेस की सियासी फिजा ने सबको परिशान करके रख दिया है रिपोर्ट की माने तो पिछले कई दिनों से राजस्थान BJP में कुछ ठीक नहीं चल रहा है यानि कि राजस्थान में BJP क अंदर खाने बहुत गहमा गहमी है अंदरूनी कला मचा हुआ है पाटी के अंदरूनी लड़ाए खुल कर अब सामने भी आ चुकी है एक के बाद एक नेता BJP को जटका देने में पीछे नहीं है वसुंद्रा राजे ने भी अपनी नाकूची करने की कस्म खाली है जिसके च कॉंग्रेस ने अब प्रदेश भर की महिलाओं के लिए बड़ा एलान किया है एक खबर के मुताबिक राजस्थान में जुन्जनु के अरड़ा वता में कॉंग्रेस की चुनावी रैली में प्रियंका गांधी और अशोग गैलोत ने दो बड़े चुनावी वादे किये दो 12 सरकार आई तो राजस्थान में हर परिवार की महिला मुकिया को हर साल 10,000 रुपे दिये जाएंगी इसे दो या तीन किस्तों में दिया जाएगा 500 रुपे में सिलेंडर 1.5 लाग परिवारों को दिया जाएगा अभी 500 रुपे में सिलेंडर 86 लाग परिवारों को मिल रहा ह कॉंग्रेस का ये दाव बिजेपी की मुश्किलों को बढ़ा सकता है मैं इस दोरान प्रियंका गांधी मोधी सरकार पर जमकर बरसी एक खबर के मुदावित प्रियंका गांधी ने केंद्र की भाजपा सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि इनके पास कोई विजन नहीं है रोजकार पैदा नहीं कर रहे है पबलिक सेक्टर कमपनी से रोजगार बनते थे उन्हें सरकार ने अपने बड़े उद्योगपती दोस्तों को बेज दिया है यदि सभी उद्योग पतियों को देते तो दिक्काद नहीं होती इससे रोजगार बढ़ते लेकिन इस सरकार ने चुनिंदा लोगों को दिये खेती किसानी भी अपने मित्रों को सौपने वाले थे हाला कि इस दोरान प्रियंगा गांधी ने मोदी जी के लिए लिफाफे पर तंज कसा है क्या कुछ कहा है आप भी सुनिया मैं कुछ दिनों पहले सिक्राई गए थी वहां पर मैंने एक बात की इतना भड़क गए भाजपा वाले कि मुझ पर केस भी डाल दिया और मैंने बात सुनिये क्या कही थी मैंने ये कहा था कि मैंने टी वी पर देखा पता नहीं सच है की नहीं क्योंकि टी वी पर ऐसी बाते बें होती हैं जो सच नहीं आजकल मैं ने तीवी पे देखा कि देव Gaussian जी के मंदिर मेंमोधी जी गए और उनों ने एक बक्सा होता है ना मंदिर का उसमें लिफाफ़ डाल दिया फिर उस लिफाफ़े को छे महीने के लिए किसी ने खोला नहीं कि मोधी जी ने डाला है छे महीं नौबाद वहां के जो मंदिर के जो पंडित हैं और सब लोगे कठे हुए और टीवी वाले भी कैमरा लेके गए और उन्होंने वो बक्सा खुला तो उस लिफाफे में से क्या निकला? 21 रुपए निकले तो सब की उमीदे कहा थी और निकला क्या? देश के प्रधान मंत्री इतने बड़े नेता और उन्होंने 21 रुपए का लिफाफा डाल दिया सब के सामने की लिफाफा तो डल रहा है उसके अंदर क्या है हमें नहीं मालूम तो देखिए मैं तो समझ गई कि ये मोदी जी का लिफाफा खाली है प्रियंका के इस बयान में सियासी गल्यारों में हल्चर बढ़ा दी है क्योंकि एक और महिलाओं के लिए बड़ा एलान और दूसरी और प्रियंका ने जो सियासी तीर छोड़ा है उसने दिल्ली में बैठी मोदी सरकार की टेंशन को बढ़ा दी यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा इस पर आपकी क्या रहे कमेंट करके जरू बताएगा वीजियो को लाइक को शेयर करना मत भूलेगा